चरण स्पर्श भगवान श्री। अब मान्यताओं पर बात हुई थी, तो मैं राजस्थान से रहने वाला हूँ।
कहिए कहिए,
तो ये देवी के ये सब भोपे ऐसा घूमते हैं ऐसे, तो उनको सब में मैं नकारने में आगे बढ़ रहा हूँ। फिर भी अंदर से एक डर रहता है, लेकिन तो भी डर रहते हुए भी नकार में नकारता हूँ। तो फिर इसके बाद
यही करना है, यही करते रहिए, यही करते रहिए।
और बहुत सारे हमारे में मान्यता भी बहुत बहुत सारे हैं, लेकिन वो भी मान्यता हमारे मम्मी पापा से भी आते हैं, तो वो बोलते हैं परंपरा से आते हैं, लेके चलना पड़ता है, तो उसको भी बहुत।
आप देखते नहीं हो कि देश के जो राज्य सबसे अंधविश्वासी हैं वही हर तरीके सबसे पिछड़े हुए भी हैं, शिक्षा में भी, आर्थिक स्थिति में भी, जितने भी मानव विकास के सूचकांक होते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स होते हैं ना, फलानी चीज़ का एम्पावरमेंट इंडेक्स, फलानी चीज़ का इक्विटी का, जेंडर एम्पावरमेंट मेजर, जितने भी होते हैं वो भारत में भी उसकी सूची बनती है, संयुक्त राष्ट्र संघ भी उसका बनाता है पूरा। वही राज्य हैं जो सबसे पिछड़े हुए हैं। जिस राज्य में, जिस जगह पर सबसे ज़्यादा Andhvishwas होता है, वो जगह हर तरीके से दुर्गति में होती है।
और गुजरात में मैं अहमदाबाद में रहता हूँ, किराने की दुकान है छोटी सी, तो उधर भी बहुत सारे, मेरा पहला पहले से दूध का धंधा भी था, फिर ये सब सच्चाई जानने के बाद दूध का धंधा, डेयरी का सब बंद कर दिया। तो उसके बाबत में भी हमारा फैमिली में भी झगड़ा होता है, लेकिन अभी नॉर्मल हो गया। और भाई pooja path के लिए नारियल वगैरह ये सब लेने आते हैं ना, तो उनको भी बोलता हूँ पहले नारियल चढ़ाते हो किसके बारे में सोच, तो वो बोलते कुछ जवाब ही नहीं देते, बस ऐसा ही। उनको भी जगाने का बोलता है, लेकिन मैं स्टोर में खुद का आपके किताब भी रखते हैं, कम से कम पचास साठ किताबें मैंने रखे हैं। तो किसी को भी बोलो उनके भाई तुम एक आधा किताब लेके जाओ पढ़ो, एक खाली पढ़ के देख लो, तो कोई बुक भी पकड़ने के लिए राजी नहीं होता है। और इंटेलिजेंट इतने लेडीज़ पढ़े पढ़े लिखे लोग आते वो भी उनके लिए भी इंग्लिश के बुक्स लेके गए, तो उनको भी पढ़ने का बोलो तो टच भी नहीं करते।
वो उठाएंगे कैसे, हाथ नारियल से भरा हुआ ना।
और वो डेयरी का जो प्रोडक्ट्स बेचना बंद कर दिया ना, तो फिर मेरा बिजनेस एक रुपये से लेके पच्चीस परसेंट का हो गया है। फिर भी अफसोस नहीं है कि भाई बंद कर दिया ऐसा। वो हमारा लेडीज़ बोलते हैं कि तुम दूध का धंधा वापस चलो चालू करो, वो जो तुमको पाप लगता है ना उसका आधा भगवान को चढ़ा दे। मैंने मैंने वही बोला, हमारा सन भी ऐसा ही बोला, तो मैंने बोला कि मेरा सन को तुझको मार देता हूँ, दूसरे को लाके मेरे घर पे बिठा दूंगा, चलेगा?
ऐसे ही है दुनिया है। <laughs> ये तमाशा है, ठीक है, क्या करेंगे, देखेंगे। साक्षी तो यही तो होता है, तमाशा है दुनिया का, क्या कर सकते हैं इसका,
जी धन्यवाद।
है ना। परेशान नहीं होया, मौज में देखिए, दुनिया है
नमस्ते आचार्य जी।
जी।
Andhvishwas का खात्मा तार्किकता, वैज्ञानिकता और नैतिकता, इससे नहीं बट सच्ची आध्यात्मिकता से होगा। इसको थोड़ा डिटेल में या फिर समझना था। और ऐसा क्यों कि Andhvishwas नहीं मिट सकता इतना आसानी से तार्किकता या वैज्ञानिकता से, क्यों नहीं हो सकता?
क्योंकि Andhvishwas के केंद्र में Ahankaar बैठा होता है। पहला Andhvishwas Ahankaar का ये होता है कि मैं हूं। ये बात बहुत कम लोग समझ पाते हैं। पहला Andhvishwas, उसका नाम है Ahankaar. वो होता नहीं है पर आपको लगता है। तो सब Andhvishwas Ahankaar से शुरू होते हैं। और अगर Ahankaar है तो Andhvishwas रहेगा, भले ही आप कितने बड़े वैज्ञानिक बन जाओ। बड़े बड़े वैज्ञानिकों को नहीं देखा है करतूतें, क्योंकि Ahankaar है। Ahankaar है तो Andhvishwas रहेगा, किसी न किसी रूप में रहेगा। आप अपने आप को बोलते होगे बहुत रेशनल, ठीक है, लेकिन आपका पूरा विश्वास है कि जिंदगी में सफलता का मतलब है बहुत सारा पैसा। ये Andhvishwas नहीं है क्या? कोई माने कि बिल्ली रास्ता काट जाए तो अपशकुन है, इसको तो आप बोल देते हो कि Andhvishwas है। लेकिन कोई माने कि डॉलर के बिना जिंदगी अधूरी है, तो ये Andhvishwas क्यों नहीं है? जवाब दीजिए। कोई बिल्ली काटने पर ठिठक जाए तो ये तो Andhvishwas हो गया, लेकिन कोई पूरा भरोसा करके बैठा है कि डॉलर के बिना जिंदगी अधूरी है, तो ये Andhvishwas क्यों नहीं है? तो जब तक Ahankaar है तब तक Andhvishwas रहेगा। हम गड़बड़ ये करते हैं कि हम सिर्फ जो बेपढ़ों का Andhvishwas है, जो अनपढ़ों का Andhvishwas है, हम उसको कहते हैं कि ये तो है superstition, लेकिन पढ़े लिखों का जो Andhvishwas है तार्किक लोगों का जो Andhvishwas है उसको हम superstition मानते ही नहीं। तो Andhvishwas तभी हट सकता है जब अहंकार हटे। और अहंकार किससे हटेगा? न विज्ञान से हटता है, न तर्क से हटता है, वो तो अध्यात्म से ही हटता है। सिर्फ आध्यात्मिक आदमी है जो अंधविश्वासी नहीं होगा, बाकी सबको अंधविश्वासी होना पड़ेगा, ये मजबूरी है। Andhvishwas की सीमित परिभाषा मत किया करिए। हमारी Andhvishwas की परिभाषा बहुत सीमित होती है। कोई टोना टोटका करे तो हम कह देते हैं Andhvishwas, ठीक है ना। लेकिन आप किसी डॉक्टर के पास जाओ और डॉक्टर आपको ऐसी दवाई दे रहा है जो आपका शरीर तो ठीक कर देगी लेकिन आपकी चेतना को डल कर देगी, तो डॉक्टर आपको क्या मान रहा है? शरीर। वो डॉक्टर महा अंधविश्वासी है कि नहीं है? लेकिन आपको लगेगा ही नहीं कि डॉक्टर अंधविश्वासी हो सकता है। हाँ, ये डॉक्टर सुपरस्टिशियस है, इस डॉक्टर का इलाज कराओ। न जाने कितनी ऐसी बीमारियां हैं जिनका आप इलाज जब कराते हो तो आपका वो शरीर ठीक कर देते हैं लेकिन आपका मन खराब कर देते हैं। बहुत बीमारियां ऐसी है। ये डॉक्टर सुपरस्टिशियस है कि नहीं? क्योंकि इसने अपने पेशेंट को क्या माना है? शरीर। ये बात नहीं समझ में आएगी, लोग कहेंगे कैसी बातें कर रहे हैं, कैसी बातें कर रहे हैं। जहां अहंकार है वहां Andhvishwas है, क्योंकि अहंकार खुद ही पहला Andhvishwas है।
चरण स्पर्श आचार्य जी।
जी।
आचार्य जी, आ, मैंने जो आज समझा कि खुद को खोना ये एक बुरी बात नहीं है, ये एक अच्छा शुभ संकेत ही है क्योंकि हम सत्य की तरफ बढ़ रहे हैं। और आ, ये, ये जो, ये जो संज्ञा है ये श्रद्धा की ही संज्ञा है, क्योंकि ये, जो, जो हम कर रहे हैं इसमें, इसमें शुभता ही नजर आ रही है। तो मेरा सवाल ये था कि जहां मुझे श्रद्धा नजर आता है, मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि उसमें भी मान्यता है, और कभी-कभी मान्यता में मुझे ऐसा लगता है कि वहां पर भी श्रद्धा है। तो श्रद्धा और मोटे-मोटे तौर पे दोनों में भिन्नता क्या है?
मान्यता को तोड़ने पर भी, हाँ, जो डर उठे उससे, उसके टिके रहो उसके सामने, ये श्रद्धा होती है। श्रद्धा और मान्यता एक साथ कैसे चलेंगी? श्रद्धा का आपने क्या कहा अर्थ है कि सत्य सदा शुभ होता है। अब सत्य कोई चीज तो होता नहीं, तो सत्य का क्या मतलब हुआ? असत्य का नकार।
तो श्रद्धा का अर्थ हुआ असत्य को तोड़ना सदा शुभ होता है। श्रद्धा का मतलब हुआ असत्य को तोड़ूंगा, चाहे जो भी अंजाम आ रहा हो शुभ ही होगा। श्रद्धा माने असत्य को तोड़ूंगा, खोजूंगा, तोड़ूंगा, चाहे वो जैसा लगे, चाहे अनुभव जैसा हो, ठीक है ना, यही हुआ ना। और असत्य के लिए ही दूसरा नाम क्या होता है?
सत्य के लिए,
असत्य के लिए दूसरा नाम क्या होता है? मान्यता।
असत्य के लिए मान्यता।
तो श्रद्धा माने असत्य को तोड़ूंगा चाहे जो हो जाए, असत्य को तोड़ना शुभ है, ये श्रद्धा है।
हम्म, हम्म।
तो श्रद्धा क्या है? मान्यता को तोड़ना शुभ है।
मतलब ठीक है।
हाँ, तो श्रद्धा और मान्यता में यह संबंध है। श्रद्धा और मान्यता एक हुए अब क्या?
नहीं नहीं, बिल्कुल अलग हो गए।
मान्यता को तोड़ना शुभ ही है, चाहे जैसा भी अंजाम अनुभव होता हो। मान्यता तोड़ेंगे, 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 यही श्रद्धा है। हम्म? मैं श्रद्धालु हूं, अंधविश्वासी नहीं। यह मेरा वक्तव्य है स्वयं के प्रति। श्रद्धा ऊंची से ऊंची बात है और ये मान्यता वगैरह, धारणा, ये सब बहुत नीची बात, हाँ, अंधविश्वासी बात।
अंधविश्वास नहीं। आचार्य जी, आज जैसे मैंने समझा कि षड दर्शन में प्रत्यक्ष प्रमाण को भी नकार देते हैं।
सब में, सब दर्श, सब, सब, सब दर्शनों में नहीं नकार देते। न्याय है जैसे, न्याय में नहीं नकारते।
अच्छा, ओके,
मैंने कहा कहीं कहीं पर उसको भी नकार देते हैं।
ठीक है। एक, अ, एक, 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 अ, मैंने बात समझी कि knowledge, knowing is the enemy of knowing, the knowledge is the enemy of, of knowing. ये नॉलेज से मैं ज्ञान, ज्ञान समझू इसका मतलब ये
हाँ, संचित ज्ञान,
तो आचार्य जी, मेरा अभी तक मुझे ये समझ आता था कि जो ज्ञान है उससे हमें, हम मुक्ति की ओर ही जाते हैं उससे, लेकिन आज ये, ये ज्ञान, इसका आशय ये है कि ये संकुचित ज्ञान है, ये उस, उस ज्ञान का बात
आत्म संचित, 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 एक्यूमुलेटेड नॉलेज, हाँ, मेमोरी बेस्ड नॉलेज।
संचित ज्ञान है, आत्मज्ञान। अच्छा,
नोइंग का मतलब होता है आत्मज्ञान। नोइंग सदा रियल टाइम होगी ना, क्योंकि आप जो कर रहे हो आपको लाइव देखना पड़ेगा उसको, लाइव। आप ये नहीं देख रहे मैंने चार दिन पहले क्या करा था, मैं लाइव देख रहा हूं ये मैं क्या चल रहा हूं। इसी को तो साक्षी तो कहते हैं, स्वयं को लाइव देखना, वो नोइंग कहलाता है। इसीलिए उसमें इंग लगा है। इंग माने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। आईएनजी कब लगाते हो? प्रेजेंट एंड कॉन्टिन्यूअस, अभी हो रहा है और निरंतर। और नॉलेज क्या होता है? उसका सीमित उपयोग होता है, उसका सीमित उपयोग होता है। और आत्मज्ञान में तो वो बाधा बनता है। व्यवहारिक जीवन में नॉलेज का सीमित उपयोग होता है और आत्मज्ञान में नॉलेज बाधा बनता है। तो हमने कहा knowledge is the enemy of knowing. आत्मज्ञान मतलब ठीक अभी जो हो रहा है उसको जान लेना।
समझ गया सर, धन्यवाद।
प्रणाम आचार्य जी।
जी।
आचार्य जी, सच्चाई से प्यार हुआ तो हम गुम हो जाता है, तो हम डरता क्यों है? माने वो पूरी तरह से गुम ही नहीं हुआ है।
नहीं, डरता इसलिए क्योंकि जो पुराना सब कुछ था उसको वो असली मानता था। अब असली चीज़ खोएगी तो डर या चिंता का होना तो जायज़ है। फिर अगर कोई असली चीज़ खोई हो तो इंसान चिंता क्यों ना करे? अगर असली चीज़ आपकी कुछ गुम हो गई है तो ठीक ही है ना कि आप चिंता करो, फिर तो ठीक है। अगर असली चीज़ खोई है तो चिंता काहे ना करें, करेंगे। जब तक Ahankaar अपने ही झूठ को नहीं देखेगा, जब तक वो ये नहीं जानेगा कि वो सिर्फ उधार लेकर के इकट्ठा की गई चीज़ों का संग्रह मात्र है, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा, इसको बोलते हैं Ahankaar. कुछ मम्मी ने सिखा दिया, कुछ फूफी ने, कुछ क्लास में टीचर ने सिखा दिया, कुछ टीवी पर कार्टून से सीख लिया, कुछ बातें शरीर ने सिखा दी, कुछ गली मोहल्ले के लफंगे यार दोस्तों ने सिखा दी, ये सब कुल मिला करके आई कॉन्शियसनेस का निर्माण हो गया। ये Ahankaar है। इन सब ने आपको वो ना बताया होता जो इन्होंने बताया, तो आई जैसा कुछ होता, मैं कहां से आता? लज्जा ही स्त्री का आभूषण है, सभी मानते हैं। जो अति आधुनिक नारियां भी हैं ना, वो भी कुछ हद तक तो ये मानती ही मानती हैं। उनको भी तुम देखोगे तो ऐसे ऐसे करके अपना लज्जा छुपाती। बीच पर देख लो, तुझे इतनी लज्जा छुपानी थी तो बिकनी का धारण करी है।
क्योंकि कहीं से वो उनको बता दिया गया है, लज्जा ही स्त्री का आभूषण है। ये तुम्हारा अपना तो है नहीं, तुम्हारा अपना होता तो कोई समस्या नहीं है। हो सकता है लज्जा स्त्री का आभूषण होता हो, हमें नहीं पता। समस्या अभी ये नहीं है कि सिद्धांत सही है या गलत, समस्या अभी ये है कि ये सिद्धांत आत्मिक है या उधार का। ये उधार का है, ये उधार का है। जब देख लेते हो मामला उधार का है तो उसको गुम होने देने देते हो। मामला नकली है। आप यहां जाते हो समुद्र तट पर, आपकी चप्पलों में क्या भर जाती है? और वापस आते हो, नल के नीचे खड़े होते हो, रेत को क्या करते हो? बह जाने देते हो ना, या बैठ के रोने लगते हो, हाय मेरा पांव बह गया, हाय मेरा पांव बह गया आधा। रेत को बह क्यों जाने देते हो? उधार की है। संयोग की बात थी कि मेरे पांव से वो चिपक गई। संयोग की बात है कि वो मुझसे चिपक गई, वो मेरी हस्ती का अनिवार्य या अभिन्न अंग। तो Ahankaar ऐसे ही होता है, उसके पास जो कुछ होता है संयोग से उससे चिपक गया होता है। ऐसे ही वक्त की रेत, समय की धूल, चीजें आके चिपक गई और उससे एक चीज का निर्माण हो गया, उसको हम बोलते हैं मेरी हस्ती। वो अगर हट जाती है तो कोई रोता है क्या? तो फिर काहे को डर रहे हो गुम होने में? रेत दिखाई पड़ती है बाहरी है, बाकी चीजें घुस गई हैं तो दिखाई नहीं पड़ता कि बाहरी हैं, पर हैं बाहरी ही।
तो आचार्य जी मैं फिर ऐसा समझूं कि गुम होना मीन्स ऐसे काम में आ, लग जाना जहाँ पे आपका सब वृत्तियों को तोड़ रहे हैं और आप मीन्स तो फिर डर तो लगेगा पर वो जैसे आप कहते हो कि मजा भी आएगा जैसे जैसे वो।
हमें नहीं पता मज़ा आएगा कि नहीं आएगा, कोई गारंटी नहीं दे रहे हैं। पहले से ही मज़ा आएगा ना, और ताकि बाद में छोड़ने का बहाना रहे। बोले वो उन्होंने गारंटी दी थी मज़ा आने की, मज़ा आया नहीं है तो रिजेक्टेड। ऐसे कुछ नहीं है, मज़ा आएगा नहीं आएगा आप जानो, ये बहुत निजी बात होती है, ये बिल्कुल व्यक्तिगत प्रेम प्रसंग जैसी बात होती है। इसमें मज़ा है नहीं है वो आप जानो, और है भी तो चिल्लाना मत छप्पर फाड़ के, है तो ठीक, गूंगे के गुड़ की तरह उसका मज़ा लो। हम्म।